हेलो गाइस, कभी कभी इस तरह के सेंटेंस हम बोलते हैं जैसे कि मुझे नहीं पता था कि वह ऊंचा सुनता है, या फिर आजकल उसे ऊंचा सुनाई देता है। गाइस, इस तरह के सेंटेंस में आपने एक चीज़ ज़रूर नोटिस किया होगा कि ऊंचा शब्द का बार बार यूज़ हो रहा है। चलिए गाइस, इस तरह के सेंटेंस को कैसे बनाते हैं हम उसके लिए Structure देख लेते हैं। Structure: subject plus helping verb plus hard of hearing plus other words. Guys, hard of hearing का मतलब होता है ऊंचा सुनना। गाइस चलिए इसको अच्छी तरह से समझने के लिए हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। मुझे नहीं पता था कि वह ऊंचा सुनता है। I don't know that he was hard of hearing. चलिए गाइस नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। आजकल तुम्हें ऊंचा सुनाई देता है। Nowadays you are hard of hearing. चलिए गाइस नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुम ऊंचा सुनते हो। You are hard of hearing. चलिए गाइस नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। वह ऊंचा सुनता है क्या? Do he hard of hearing. चलिए गाइस नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। सबको पता है कि तुम ऊंचा सुनते थे। Everyone know that you were hard of hearing. चलिए गाइस नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुम्हारे चाचा को ऊंचा सुनाई देता था। Your uncle was hard of hearing. चलिए गाइस नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। उम्र की वजह से मेरे दादाजी को ऊंचा सुनाई देता था। My grandfather is hard of hearing because of age. चलिए गाइस नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। क्या वह सच में ऊंचा सुनती थी? Was she really hard of hearing. चलिए गाइस नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। जोर से बोलो, वह थोड़ा ऊंचा सुनता है। Speak loudly, he is a bit hard of hearing. I hope guys video से कुछ सीखने को मिला हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और आप भी सेंटेंस बनाने की कोशिश कीजिएगा।
Hi guys, my name is Vinod Singh, welcome to my channel Vinod study centre. और वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हम रोज मिल सकें।